नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से ADDA MCQ GK में। दोस्तों, rajasthan High court LDC की तैयारी करने वाले विद्यार्थियों के लिए एक और practice set लेकर हाजिर हैं। ये practice set है दोस्तों राजस्थान का जीके प्लस current affairs का। अब दोस्तों हम जानते हैं कि हमारे जो सिलेबस है उसमें हमारे 50% तो आने वाले हैं हिंदी के, 50% आने वाले हैं इंग्लिश के, और 50 जो पर्सन हैं वो आएंगे सामान्य ज्ञान यानी जीके के। अब इस जीके में rajasthan GK के साथ साथ थोड़ा सा राजस्थान भूगोल के भी दोस्तों जो पिछला पर्सन पेपर हुआ था हाईकोर्ट एलडीसी का जो कैंसिल हुआ था, उसमें राज सॉरी इंडिया जो जियोग्राफी है उसमें से 3 प्रश्न पूछे गए थे और ज़्यादातर प्रश्न राजस्थान की कला संस्कृति और राजस्थान के इतिहास के थे। और एक चीज़ और ध्यान रखिएगा कि जो current affairs है ये दोस्तों आपके लिए महत्वपूर्ण साबित होने वाला है इस एग्ज़ाम में, क्योंकि पिछली बार भी लगभग 13 से 14 प्रश्न पूछे गए थे current affairs के। तो current affairs पर आपको ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करना पड़ेगा। और इस पेपर में भी हम जो नया पैटर्न है, जो पिछला पेपर हुआ था जो कैंसिल हुआ, रद्द हुआ था, उसी के आधार पर ये परीक्षा सेट बनाया गया है। इसमें भी हम 50 प्रश्नों की चर्चा करेंगे जो होंगे सामान्य ज्ञान के और current affairs के। तो ये वीडियो आपके लिए महत्वपूर्ण साबित होने वाला है, वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। और शुरू करने से पहले अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पास में स्थित बेल आइकन को दबाएं ताकि समय समय पर आपको नोटिफिकेशन मिलते रहें, क्योंकि दोस्तों इस चैनल पर इसी प्रकार के वीडियो, महत्वपूर्ण प्रश्नों के video, practice set, model paper और अलग-अलग टॉपिक्स, अलग-अलग सब्जेक्ट के वीडियो प्रश्नों के साथ आते रहते हैं। तो ये जो practice set है ये हमारा तीसरा practice set होगा, क्योंकि इससे पहले हम दो हिंदी के practice set को पढ़ चुके हैं। और हिंदी के दोस्तों हम टॉपिक वाइज practice set पढ़ेंगे, इंग्लिश के भी टॉपिक वाइज पढ़ेंगे। बाकी जो राजस्थान का जीके और current affairs है इसके मिश्रित प्रश्न होंगे, उसके आपके practice set आते रहेंगे। तो बिना समय को व्यर्थ किए और जल्दी से शुरू करते हैं आज के हमारे पहले प्रश्न के साथ। और एक चीज़ दोस्तों और कि rajasthan High court LDC के नाम से प्लेलिस्ट बना दी जाएगी, practice set नाम से, practice set नाम से दोस्तों प्लेलिस्ट बना दी जाएगी। आप उसमें जाकर अपनी तैयारी को परख सकते हैं। और दोस्तों एक टेस्ट जैसे आप इन वीडियोस को देख सकते हैं जो आपकी परीक्षा में महत्वपूर्ण साबित होंगे। तो ध्यान रखिएगा, rajasthan High court LDC practice set नाम से प्लेलिस्ट बना दी जाएगी, उसमें जाकर सभी प्रैक्टिस सेटों को आप देख सकते हैं।
तो जल्दी से शुरू करते हैं हमारा आज का पहला प्रश्न। अच्छा प्रश्न, सरल प्रश्न दोस्तों। पहला प्रश्न है, तेजा जी के पुजारी को कहा जाता है। तो दोस्तों लोक देवता तेजा जी, जिनका जन्म दोस्तों खरनाल, कहाँ पर? खरनाल नागौर में हुआ था। और इनके जो पुजारी होते हैं इनको क्या कहा जाता है? घोड़ला कहा जाता है। क्या कहा जाता है दोस्तों? घोड़ला। तो द ऑप्शन जो दिख रहा है आपको ये सही है इसका उत्तर। और इनके जो चबूतरे हैं इनको दोस्तों थान कहा जाता है। क्या कहा जाता है दोस्तों? थान, सॉरी थान को चबूतरे कहा जाता है। तो इस चीज को ध्यान रखिएगा। ऑप्शन द आपके सही है इस प्रश्न का सही उत्तर। अब अगला प्रश्न है दो नंबर प्रश्न, अष्टकुंड उपनाम से राजस्थान का कौन सा दुर्ग प्रसिद्ध है? बेहद ही अच्छा प्रश्न, शानदार प्रश्न दोस्तों। तो अष्टाकुंड उपनाम से राजस्थान का कौन सा दुर्ग प्रसिद्ध है? ये प्रसिद्ध है दोस्तों कुंभलगढ़ दुर्ग। कौन सा? कुंभलगढ़ दुर्ग। ऑप्शन स इसका सही उत्तर है। और कर्नल जेम्स टॉड ने, तो दोस्तों कर्नल जेम्स टॉड ने दोस्तों इसे अष्टाकुंड उपनाम दिया। किसको दोस्तों? कुंभलगढ़ दुर्ग को। तो ऑप्शन स इसका सही उत्तर होगा। बेहद ही अच्छा प्रश्न है, इंपॉर्टेंट प्रश्न। अब अगला प्रश्न है, विश्व वानिकी दिवस कब मनाया जाता है? तो जो भी दोस्तों दिवस है सभी महीनों के, जनवरी से लेकर दिसंबर तक सभी दिवसों को एक बार जरूर पढ़ लीजिएगा, क्योंकि एक प्रश्न शत प्रतिशत आने वाला है आपके एग्जाम में। तो ये जो विश्व वानिकी दिवस है ये भी अच्छा प्रश्न है। तो विश्व वानिकी दिवस मनाया जाता है कब? 21 मार्च को। कब मनाया जाता है? 21 मार्च को। ऑप्शन ब इसका सही उत्तर है। और जो 16 सितंबर है इस दिन दोस्तों मनाया जाता है ओजोन दिवस। विश्व ओजोन दिवस मनाया जाता है इस दिन 16 सितंबर को। और 22 मई को मनाया जाता है, ध्यान रखिएगा 22 यहाँ पर मई है, मई नहीं, सॉरी थोड़ा मिसप्रिंट है यहाँ पर। 22 मई को मनाया जाता है विश्व जैव विविधता दिवस। विश्व जैव विविधता दिवस। और जो 5 जून है, इस 5 जून को मनाया जाता है विश्व पर्यावरण दिवस। क्या? विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है 5 जून को। बाकी जो सही उत्तर है इसका ऑप्शन ब है, यानी 21 मार्च को विश्व वानिकी दिवस मनाया जाता है। अगला है 4 नंबर प्रश्न, राजस्थान में सर्वप्रथम बाघ परियोजना की शुरुआत कब हुई? तो दोस्तों राजस्थान में सर्वप्रथम बाघ परियोजना की शुरुआत कब हुई? ये शुरुआत हुई दोस्तों 1973 में। कब? 1973 में, जिसे टाइगर प्रोजेक्ट के नाम से भी हम जानते हैं। तो ऑप्शन ब इसका सही उत्तर होगा। और एक चीज और ध्यान रखिएगा कि जो विश्व बाघ दिवस है वो कब मनाया जाता है? ये भी प्रश्न अच्छा प्रश्न बनता है दोस्तों। तो ये मनाया जाता है कब? उनतीस जुलाई को। कब दोस्तों? उनतीस जुलाई को। और जो 2022 में अभी हाल ही में जुलाई के महीने में दोस्तों, हाल ही में तो क्या लगभग तीन से चार महीने हो गए, जो मनाया गया था बाघ दिवस, ये था दोस्तों बारहवां बाघ दिवस। कौन सा था? बारहवां बाघ दिवस। तो ये भी अच्छा प्रश्न बनता है आपके एग्जाम की दृष्टि से। और जो राजस्थान का सर्वप्रथम बाघ परियोजना है, इसकी शुरुआत उन्नीस सौ तिहत्तर में हुई थी। ऑप्शन ब इसका राइट आंसर होगा। अगला पाँच नंबर प्रश्न है, राजस्थान का क्षेत्रफल भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का है। तो सबसे पहले दोस्तों राजस्थान के क्षेत्रफल की बात करें तो राजस्थान का क्षेत्रफल कितना है? तीन लाख बयालीस हजार दो सौ उनचालीस वर्ग किमी। कितना है दोस्तों? दो सौ उनचालीस वर्ग किमी, यानी तीन लाख बयालीस हजार दो सौ उनचालीस वर्ग किमी। जैसे हम दोस्तों अगर आप मारवाड़ी की ट्रिक देखो तो जैसे चौथी, ये क्या है? बाईस उनचालीस, तो जैसे चौथी बाई उनचालीस वर्ष की है। कितनी है दोस्तों? चौथी बाई नामक एक महिला है जो उनचालीस वर्ष की है। ये है दोस्तों राजस्थान का क्षेत्रफल। तो ये आंकड़ा है, आप इसको याद रखोगे तो इससे भी दोस्तों महत्वपूर्ण संबंधित प्रश्न बन सकता है। तो इस प्रश्न का तो जो हमारे सही उत्तर है वो कितना है? दस पॉइंट इकतालीस प्रतिशत, यानी राजस्थान का क्षेत्रफल भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का है दस पॉइंट इकतालीस प्रतिशत। ऑप्शन ब इसका सही उत्तर होगा। अगला आप छह नंबर प्रश्न है, बरसिंगसर नामक स्थान जहां लिग्नाइट आधारित परियोजना स्थापित है, तो ये कहाँ पर है? तो जो बरसिंगसर नामक स्थान है ये है दोस्तों बीकानेर में। कहाँ पर है? बीकानेर में। यहाँ पर लिग्नाइट आधारित, लिग्नाइट आधारित दोस्तों परियोजना स्थापित है। तो जो ऑप्शन द है, ऑप्शन द इसका सही उत्तर होगा। एक चीज और ध्यान, ध्यान रखिएगा दोस्तों कि Neyveli lignite, Neyveli lignite corporation board द्वारा ये संचालित एक परियोजना है। किसके द्वारा? नेवेली लिग्नाइट कॉरपोरेशन बोर्ड द्वारा संचालित लिग्नाइट आधारित परियोजना है जो कि बीकानेर में बरसिंगसर नामक स्थान पर है। तो ऑप्शन द इसका सही आंसर होगा। अगला प्रश्न है अब सात नंबर प्रश्न, ताल चापर अभ्यारण्य जिसके लिए प्रसिद्ध है वह है।
तो दोस्तों ताल छापर अभ्यारण्य किसके लिए प्रसिद्ध है? ये है दोस्तों कृष्ण मृग के लिए, यानी काले हिरणों के लिए। तो ऑप्शन ब इसका सही उत्तर होगा। और ताल चापर कहाँ पर है दोस्तों? चूरू में। कहाँ पर है? चूरू में। ऑप्शन ब इसका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न आठ नंबर प्रश्न, मानस जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र जिस राज्य में स्थित है वह है। तो दोस्तों जो मानस जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र है ये है असम में। कहाँ पर है दोस्तों? असम में स्थित। ऑप्शन ब इसका राइट आंसर होगा। अगला नौ नंबर प्रश्न है, पुगल जिस पशु की नस्ल है वह है। ये भी अच्छा प्रश्न दोस्तों। तो पुगल किसकी नस्ल है? भेड़ की नस्ल है। तो ब ऑप्शन इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न दस नंबर प्रश्न, निम्न में से जनसंख्या के न्यूनतम घनत्व 2011 वाला जिला है। तो ये जो न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला जिला 2011 की जनसंख्या की दृष्टि से कौन सा है? तो वैसे तो दोस्तों जो सबसे कम यानी न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला जिला है वो है जैसलमेर। कौन सा है? जैसलमेर। यहाँ पर जनसंख्या घनत्व कितना है दोस्तों? केवल कितना है? सत्रह। प्रति वर्ग किलोमीटर में रहने वाले व्यक्तियों की संख्या यहाँ पर कितनी है? केवल सत्रह। इसके पश्चात जो जिला है वो है दोस्तों कौन सा? बीकानेर। कौन सा है? बीकानेर। यहाँ पर है अठहत्तर। इसके पश्चात बाड़मेर का नाम आता है और इसके पश्चात दोस्तों आता है जोधपुर का नाम। तो जैसलमेर तो हमारे इस ऑप्शन में है नहीं, जो जो इसका सही उत्तर है वो है बीकानेर। कौन सा है दोस्तों? बीकानेर। तो ऑप्शन अ इसका सही उत्तर होगा। बाकी अगर जैसलमेर होता ऑप्शन में दोस्तों तो जो सबसे कम जनसंख्या घनत्व वो कौन से जिले का है? जैसलमेर का, केवल सत्रह है। बीकानेर का है दोस्तों सेवेंटी एट। अगला है ग्यारह नंबर प्रश्न, निम्नलिखित में से किस लड़ाई में महाराणा सांगा ने इब्राहिम लोदी को हराया था? अच्छा महत्वपूर्ण प्रश्न दोस्तों। तो कौन सी लड़ाई में दोस्तों महाराणा सांगा ने इब्राहिम लोदी को हराया था? ये हराया था दोस्तों जो खातौली का युद्ध हुआ था, यानी खातौली की लड़ाई, इसमें इन्होंने यानी महाराणा सांगा ने इब्राहिम लोदी को हराया था। 1517 ईस्वी में दोस्तों ये युद्ध हुआ था। ऑप्शन ब इसका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न बारह नंबर प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा भीलों का प्रसिद्ध लोक नाट्य है? तो इनमें से कौन सा है जो भीलों का दोस्तों प्रसिद्ध लोक नाट्य है? तो भीलों का प्रसिद्ध लोक नाट्य वो है दोस्तों गंवरी। कौन सा है? गंवरी। ऑप्शन द इस प्रश्न का सही उत्तर होगा।
अगला प्रश्न दोस्तों तेरह नंबर प्रश्न, अच्छा प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा त्यौहार होली के लगभग एक पखवाड़ा बाद मनाया जाता है? अब यहाँ पर दोस्तों एक पखवाड़े का अर्थ क्या है? लगभग पंद्रह दिन बाद। कितने दोस्तों? पंद्रह दिन बाद कौन सा त्यौहार है जो मनाया जाता है? तो ये त्यौहार है दोस्तों गणगौर त्यौहार। कौन सा? गणगौर त्यौहार। और गणगौर त्यौहार मनाया कब जाता है? चैत्र शुक्ल तृतीया। चैत्र शुक्ल तृतीया को दोस्तों ये त्यौहार मनाया जाता है, ध्यान रखिएगा। इससे भी संबंधित आपको प्रश्न पूछ सकते हैं। तो ऑप्शन स इसका सही उत्तर होगा। बाकी होली कब आती है? ये तो फाल्गुन पूर्णिमा का आती है दोस्तों, आप सभी को पता होगा। ऑप्शन स इसका राइट आंसर है गणगौर त्यौहार। अगला है चौदह नंबर प्रश्न, राजस्थान के निम्नलिखित में से किस जिले में मेवाती भाषा बोली जाती है? तो किस जिले में दोस्तों इनमें से मेवाती भाषा बोली जाती है? तो डूंगरपुर में तो दोस्तों आप सभी जानते हो वागड़ी बोली जाती है। सीकर में दोस्तों आपके शेखावाटी। तो ये जो अलवर जिला है, अलवर जिले में दोस्तों बोली जाती है कौन सी? मेवाती भाषा। ऑप्शन स इसका राइट आंसर होगा। अगला पंद्रह नंबर प्रश्न, राजस्थान का एकीकरण कितने चरणों में पूरा हुआ? तो दोस्तों राजस्थान का एकीकरण है ये हुआ सात चरणों में पूरा। कितने चरणों में दोस्तों? सात चरणों में। ऑप्शन अ इसका सही उत्तर होगा। और जो एकीकरण है, जो पूरा एकीकरण हुआ था दोस्तों एक नवंबर, एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को दोस्तों राजस्थान का संपूर्ण एकीकरण संपन्न हुआ। तो ऑप्शन अ इसका सही उत्तर होगा, सात चरणों में राजस्थान का एकीकरण हुआ। अगला प्रश्न सोलह नंबर प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा वाद्य यंत्र तत्ववाद्य नहीं है? अब तत्ववाद्य से यहाँ पर क्या आशय है दोस्तों? तार से जो, तार से जो ध्वनि उत्पन्न करते हैं वाद्य यंत्र, वे वाद्य यंत्र कहलाते हैं तत्ववाद्य यंत्र। कौन से वाद्य यंत्र? तत्ववाद्य यंत्र। अब हमें इस प्रश्न में पूछा है कि कौन सा है जो तत्ववाद नहीं है, ध्यान रखिएगा नहीं के बारे में पूछा है। तो दोस्तों अच्छा इंपॉर्टेंट प्रश्न है और ऐसे कुछ वाद्य यंत्र है राजस्थान के जो आपको एग्जाम में फंसा सकते हैं, क्योंकि दोस्तों अब इनमें से आपको सभी लग रहे होंगे कि ये तत्वादी यंत्र ही है, लेकिन जो इनमें से अलगोजा है, कौन सा दोस्तों? जो अलगोजा है ये तत्वादी यंत्र नहीं है, ये सुशीर वाद्य यंत्र है। कौन सा है दोस्तों? सुशीर वाद्य यंत्र। अब सुशीर वाद्य यंत्र का क्या तात्पर्य हुआ? सुशीर वाद्य यंत्र से तात्पर्य है कि ऐसे वाद्य यंत्र जो मुंह से फूंक मारकर बजाए जाते हैं, इस प्रकार के वाद्य यंत्रों को सुशीर वाद्य यंत्र कहते हैं। बाकी दोस्तों कमाचा, जंतर और रावणहत्ता, इसे इन्हें दोस्तों तत्वाद्य यंत्र की श्रेणी में आते हैं ये, यानी ये तार से बने होते हैं। इन पर लकड़ी पर दोस्तों तार लगे होते हैं, जिनको दोस्तों स्पर्श करके इनको बजाया जाता है। तो ऑप्शन अ इसका सही उत्तर होगा अलगोजा। अलगोजा क्या है दोस्तों? सुशीर वाद्य यंत्र है, ना कि तत्वाद्य यंत्र। अ ऑप्शन इसका राइट आंसर है। अगला है सत्रह नंबर प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा दादू पंथ का उप संप्रदाय नहीं है? यह भी अच्छा प्रश्न दोस्तों। तो राजस्थ जो दादू पंथी संप्रदाय है, उप संप्रदाय दोस्तों, ये कितने थे? पांच। कितने थे दोस्तों? पांच। अब इन पांचों की बात करें तो पहला दोस्तों है कौन सा? खालसा, वीरत दूसरा, तीसरा है दोस्तों उत्तरादे, चौथा है नागा, और पांचवा क्या है दोस्तों? खाकी। पांचवा क्या है? खाकी। अब इनमें से देखिए खालसा है, ये तो दोस्तों उपसंप्रदाय है, हमें नहीं के बारे में पूछा है यहाँ पर देखिए प्रश्न में। और जो खाकी है वो भी दोस्तों है, सतनामी नहीं है दोस्तों, सतनामी उप संप्रदाय नहीं है दादू पंथ का, उत्तरादेव भी है। तो ऑप्शन जो स है वो ही इस प्रश्न का सही उत्तर है। अगला प्रश्न अठारह नंबर प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा स्थान दरी निर्माण केंद्र के रूप में प्रसिद्ध है? तो इनमें से दोस्तों जो टोंक टोंक है ये दोस्तों दरी निर्माण के लिए प्रसिद्ध है। तो अ ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला उन्नीस नंबर प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से किस स्थान पर महाराणा प्रताप का राज्याभिषेक हुआ था? यह भी अच्छा प्रश्न है दोस्तों। तो इनमें से किस स्थान पर महाराणा प्रताप का राज्याभिषेक हुआ था? ध्यान रखिएगा दोस्तों, महाराणा प्रताप का राज्याभिषेक दो बार हुआ था। सबसे पहले जो राज्याभिषेक हुआ था ये कहाँ पर हुआ था? तो जो सबसे पहले राज्याभिषेक हुआ था ये गोगुंदा में हुआ था। कहाँ पर हुआ था दोस्तों? गोगुंदा में। ये हुआ था 28 फरवरी। कब? 28 फरवरी 1572 में। और जो दूसरा राज्याभिषेक हुआ ये हुआ दोस्तों कुंभलगढ़ में। कुंभलगढ़ में ये कुछ समय पश्चात 1572 में ये भी राज्याभिषेक हुआ। लेकिन जो सर्वप्रथम राज्याभिषेक हुआ महाराणा प्रताप का, ये कहाँ पर हुआ? ये हुआ गोगुंदा में। तो अ ऑप्शन इसका राइट आंसर है।
अब अगला प्रश्न है दोस्तों। अब दोस्तों एक चीज़ और बता दूं आपको कि जो ये प्रश्न है आप इनको किस प्रकार से उत्तर दें, तो हमेशा ध्यान ध्यान रखिए, जब भी मैं नेक्स्ट प्रश्न कहूँ तो वीडियो को आप पॉज कीजिए, उसके पश्चात देखिए इनमें से कौन सा आप सही कर रहे हैं, किस उत्तर का आप पता लगा रहे हैं, फिर वीडियो को दोस्तों प्ले कर दीजिए। और आप चाहे तो कॉपी में भी एक दो तीन नंबर लगाकर अपने ऑप्शन को लिख सकते हैं, फिर दोस्तों राइट या रॉन्ग कर सकते हैं। इस प्रकार से आप जान सकते हैं कि आपकी तैयारी कैसी चल रही है। तो नेक्स्ट पर्सन करने के बाद वीडियो को पॉज कीजिए और अपना उत्तर अपने कॉपी में नोट कीजिए, फिर प्ले करके दोस्तों इस वीडियो को देखिए। तो इस प्रकार से दोस्तों आप टेस्ट देंगे तो आपकी तैयारी में दोस्तों निखार आएगा। तो हमारा अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन जोधपुर राज्य का शासक नहीं था? बेहद ही शानदार और अच्छा प्रश्न दोस्तों। तो इनमें से दोस्तों जसवंत सिंह ये तो जोधपुर के शासक थे, अजीत सिंह ये भी थे, अनूप सिंह दोस्तों जोधपुर के नहीं, तो ये कहाँ पर बीकानेर के, बीकानेर के शासक थे। और बाकी मोटा राजा उदय सिंह ये भी दोस्तों जोधपुर के शासक रहे थे। तो जो ऑप्शन स है, ऑप्शन स इसका राइट आंसर होगा। अगला है 21 नंबर प्रश्न, अजरक प्रिंट के लिए राजस्थान में कौन सा स्थान प्रसिद्ध है? ये भी अच्छा प्रश्न दोस्तों। तो अजरक प्रिंट के लिए राजस्थान में कौन सा स्थान प्रसिद्ध है? ये प्रसिद्ध है दोस्तों राजस्थान का कौन सा? बाड़मेर जिला। कौन सा दोस्तों? बाड़मेर जिला। खास तौर पर जो बाड़मेर में बालोतरा नामक स्थान है, यहाँ पर दोस्तों अजरक प्रिंट ये प्रसिद्ध है। तो ऑप्शन ब इसका राइट आंसर होगा। अब अगला प्रश्न है दोस्तों 22 नंबर प्रश्न, राजस्थान की प्रथम औद्योगिक नीति की घोषणा की गई थी। बेहद ही शानदार प्रश्न ये भी दोस्तों। तो राजस्थान की जो प्रथम औद्योगिक नीति ये दोस्तों 1978 में घोषित हुई थी। कब? 1978 में। और उस समय के तत्कालीन जो मुख्यमंत्री थे, जो तत्कालीन सीएम थे, ये थे दोस्तों श्री भैरव सिंह जी शेखावत। कौन थे? भैरव सिंह जी शेखावत साहब। इन्होंने दोस्तों राजस्थान की प्रथम औद्योगिक नीति की घोषणा की थी। कब? 1978 में। तो ऑप्शन स इसका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है 23 नंबर प्रश्न, राजस्थान की टेक्सटाइल सिटी कौन सी है? तो राजस्थान की टेक्सटाइल सिटी है, तो टेक्सटाइल सिटी है दोस्तों भीलवाड़ा। कौन सी? भीलवाड़ा। ऑप्शन स इसका राइट आंसर होगा।
अगला प्रश्न 24 नंबर प्रश्न, भारतीय प्रेस परिषद द्वारा प्रेस दिवस कब मनाया जाता है? अच्छा और शानदार प्रश्न ये भी। तो भारतीय प्रेस दिवस दोस्तों मनाया जाता है 16 नवंबर को। कब मनाया जाता है? 16 नवंबर को। ऑप्शन द राइट आंसर है। अगला प्रश्न 25 नंबर प्रश्न, शानदार प्रश्न ये भी दोस्तों कि संप सभा का प्रथम अधिवेशन कब हुआ? तो संप सभा का जो प्रथम अधिवेशन है ये हुआ था 1903 में। कब हुआ दोस्तों? 1903 में। ऑप्शन अ इसका राइट आंसर है। और गुरु गोविंद गिरी ने दोस्तों संप सभा का गठन किया था। किसने किया दोस्तों? गुरु गोविंद गिरी ने। तो ऑप्शन अ इसका राइट आंसर है। अच्छा प्रश्न है दोस्तों, इंपॉर्टेंट प्रश्न पूछा जा सकता है। तो अगला प्रश्न है 26 नंबर प्रश्न अब कि केसरी सिंह बारहठ ने वर्ष 1903 में चेतावनी रा चुंगटिया लिखकर किस महाराणा को, किस महाराणा को दोस्तों दिल्ली दरबार जाने से रोका था? तो दोस्तों सबसे पहले तो यहाँ पर प्रश्न सीधा सा बन रहा है कि चेतावनी रा चुंगटिया किसके द्वारा लिखी गई? केसरी सिंह बारहठ के द्वारा। किसके द्वारा? केसरी सिंह बारहठ के द्वारा। और इन्होंने दोस्तों फतेह सिंह को, किसको दोस्तों? फतेह सिंह को दिल्ली दरबार जाने से रोका। और ये दोस्तों मेवाड़ के महाराणा थे फतेह सिंह। कहाँ के थे? मेवाड़ के महाराणा। और 1903 में, 1903 में एडवर्ड द्वितीय, एडवर्ड द्वितीय के दोस्तों सम्मान में आयोजन हो रहा था दिल्ली दरबार। तो इन्होंने दोस्तों चेतावनी रा चुंगड़े लिखकर फतेह सिंह को इस समारोह में जाने से रोका। तो ऑप्शन जो स है वो इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है 27 नंबर प्रश्न, राजस्थान में चित्रकला का जनक माना जाता है। यह भी अच्छा प्रश्न दोस्तों। तो राजस्थान में चित्रकला का जनक माना जाता है आनंद कुमार स्वामी को। किसको? आनंद कुमार स्वामी को। स ऑप्शन इसका सही उत्तर होगा। अब अगला 28 नंबर प्रश्न है, राजस्थान की सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सी है? ये भी शानदार और बेहद शानदार प्रश्न। एक चीज ध्यान रखिएगा दोस्तों कि राजस्थान की जो सबसे ऊंची पर्वत चोटी है ये है के टू। कौन सी है दोस्तों? के टू। ध्यान रखिएगा के टू है सॉरी भारत की पर, सबसे ऊंची पर्वत चोटी। भारत के बारे में पूछा हमें, जो भारत की सबसे ऊंची पर्वत चोटी है वो है कौन सी? के टू। और ये है दोस्तों पाक अधिकृत कश्मीर में। कहाँ पर है? पीओके में। पीओके में है ये के टू, जिसे गॉडविन ऑस्टिन भी कहते हैं। कौन सी दोस्तों? Godwin Austen.
ध्यान रखिएगा, ऑप्शन ब है इसका सही उत्तर। अच्छा प्रश्न है दोस्तों। अगला प्रश्न उनतीस नंबर प्रश्न कि भारतीय मुख्य भूमि से सबसे लंबी तटरेखा निम्न में से किस राज्य की है? तो सबसे जो लंबी तटरेखा है वो है किस राज्य की? गुजरात की। तो ऑप्शन द इसका राइट आंसर है। अगला है तीस नंबर प्रश्न कि भारत के मध्य से गुजरने वाला अक्षांश है। तो भारत के मध्य से गुजरने वाला अक्षांश कौन सा है दोस्तों? कर्क रेखा। कौन सा है? कर्क रेखा। ऑप्शन अ इसका राइट आंसर होगा। अगला इकतीस नंबर प्रश्न है, राजस्थान के कौन से जिले में उड़िया पठार स्थित है? तो राजस्थान के सिरोही जिले में। कौन से जिले में दोस्तों? सिरोही जिले में है उड़िया का पठार। तो ऑप्शन स इसका सही उत्तर होगा। अगला, छप्पन का मैदान का संबंध निम्नलिखित में से किस नदी से है? तो छप्पन के मैदान का संबंध है किससे दोस्तों? माही नदी से। ऑप्शन ब इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न तैंतीस नंबर प्रश्न, निम्न में से कौन सा राजस्थान में बोई जाने वाली रबी की तिलहन है? अच्छा प्रश्न है दोस्तों। तो ये है दोस्तों राई। कौन सी है? राई। ऑप्शन स राइट आंसर है इस प्रश्न का। अगला चौंतीस नंबर प्रश्न, राजस्थान के किस जिले में लीलवानी खान स्थित है? तो लीलवानी खान है दोस्तों कहाँ पर? बांसवाड़ा में। कहाँ पर है? बांसवाड़ा में। ऑप्शन ब इसका राइट आंसर होगा। अगला है पैंतीस नंबर प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा राजस्थान में जल दुर्ग है? तो जो गागरोन का दुर्ग है ये कौन सा है? जल दुर्ग झालावाड़ में। कहाँ पर है? झालावाड़ में। ऑप्शन स इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है दोस्तों छत्तीस नंबर प्रश्न कि जल झूलनी एकादशी मनाई जाती है। तो दोस्तों जल झूलनी एकादशी कब मनाई जाती है? भाद्रपद शुक्ल एकादशी को। कब मनाई जाती है? भाद्रपद शुक्ल एकादशी को। ऑप्शन द इसका राइट आंसर होगा। अगला सैंतीस नंबर प्रश्न, बलिया नामक आभूषण कहाँ पहना जाता है? तो बलिया दोस्तों कान में नहीं पहना जाता है, कान में नहीं पहना जाता है, ध्यान रखिएगा। ये पहना जाता है दोस्तों हाथों में। कहाँ पर? हाथों में। तो ऑप्शन द इसका राइट आंसर होगा। कंफ्यूज करने वाला प्रश्न और अच्छा प्रश्न है। अगला है रामगढ़ विषधारी टाइगर रिजर्व राजस्थान का कौन सा टाइगर रिजर्व बना है? ये भी अच्छा प्रश्न है दोस्तों, और यहाँ से आपके current affairs के प्रश्न शुरू होते हैं। तो जो रामगढ़ विषधारी टाइगर रिजर्व है ये बना है राजस्थान का चौथा टाइगर रिजर्व। कौन सा बना है? चौथा टाइगर रिजर्व। ऑप्शन स इसका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है उनचालीस नंबर प्रश्न, ये भी शानदार प्रश्न। इंदिरा गांधी मातृत्व पोषण योजना एक अप्रैल 2022 से संपूर्ण राजस्थान में लागू हुई, जिसके तहत दूसरी संतान पर कितनी वित्तीय सहायता प्रदान की जाती है?
तो दोस्तों इंदिरा गांधी मातृत्व पोषण योजना के तहत 6000 राशि दूसरे संतान पर दोस्तों वित्तीय सहायता के रूप में प्रदान की जाती है। तो ऑप्शन जो स है इसका सही उत्तर है। और 1 अप्रैल 2022 से दोस्तों संपूर्ण राजस्थान में लागू हुई। अगला प्रश्न 40 नंबर प्रश्न है, 15 मई 2022 को देश के नए मुख्य चुनाव आयुक्त बने हैं। अच्छा प्रश्न ये भी दोस्तों, तो 15 मई 2022 को नए चुनाव आयुक्त कौन बने हैं? ये बने हैं दोस्तों राजीव कपूर। कौन बने? राजीव कपूर। और ये दोस्तों 25वें चुनाव आयुक्त बने हैं। कौन से? 25वें चुनाव आयुक्त। और इन्होंने जो 24वें चुनाव आयुक्त थे इनका स्थान लिया। किसका स्थान लिया दोस्तों? सुशील चंद्रा का। किसका लिया? सुशील चंद्रा का। और एक चीज और ध्यान रखिएगा कि जो मुख्य चुनाव आयुक्त होते हैं इनका जो कार्यकाल है वो होता है 6 वर्ष या 65 वर्ष, जो भी पहले होता है वो होता है इनका कार्यकाल। तो ऑप्शन जो अ है वो इसका सही उत्तर है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अगला है 41 नंबर प्रश्न दोस्तों, भारतीय सेना की पहली लड़ाकू विमान चालक महिला बनी है। ये भी अच्छा प्रश्न, शानदार प्रश्न दोस्तों। तो भारतीय सेना की पहली लड़ाकू विमान चालक महिला कौन सी बनी है दोस्तों? ये बनी है कैप्टन अभिलाषा बराक। कौन बनी है दोस्तों? कैप्टन अभिलाषा बराक। तो ऑप्शन अ इसका सही उत्तर होगा। और एक नाम और ध्यान रखिएगा दोस्तों, 2018 में अवनी चतुर्वेदी भी दोस्तों लड़ाकू विमान उड़ाने वाली, ध्यान रखिएगा लड़ाकू विमान उड़ाने वाली पहली भारतीय महिला चालक बनी है। तो इसका तो सही उत्तर होगा हमारे ऑप्शन अ। अगला है 42 नंबर प्रश्न, 1 मई 2022 को नीति आयोग के नए उपाध्यक्ष बने हैं। अब दोस्तों यहाँ पर उपाध्यक्ष का प्रश्न पूछा है, तो ध्यान रखिएगा जो नीति आयोग है जो इसके अध्यक्ष होते हैं वो होते हैं दोस्तों कौन? जो हमारे देश के पीएम हैं, प्रधानमंत्री है। योजना आयोग के स्थान पर दोस्तों इसका नाम नीति आयोग कर दिया गया था, इस आयोग का नाम। और जो भारत के प्रधानमंत्री होते हैं और वर्तमान में हमारे भारत के प्रधानमंत्री श्रीमान नरेंद्र मोदी जी, वो है दोस्तों नीति आयोग के अध्यक्ष। और जो उपाध्यक्ष बनी है अभी हाल ही में, अच्छा पर्सन है, वो बने हैं दोस्तों, सॉरी बने हैं, ये बने हैं दोस्तों डॉक्टर सुमन बेरी। कौन बने हैं दोस्तों? डॉक्टर सुमन बेरी। और एक नाम और ध्यान रखिएगा जो अमिताभ कांत है, अमिताभ कांत ये बने हैं नीति आयोग के सीईओ। यहाँ पर सीईओ का अर्थ है मुख्य कार्यकारिणी अधिकारी, चीफ जो ऑफिसर है ये बने दोस्तों अमिताभ कांत। ध्यान रखिएगा, मुख्य कार्यकारिणी अधिकारी। और इन्होंने दोस्तों सुमन बेरी ने डॉक्टर राजीव कुमार का स्थान लिया। किसका दोस्तों? डॉक्टर राजीव कुमार का स्थान लिया। और अरविंद पनगड़िया का नाम भी ध्यान रखिएगा, जो अरविंद पनगड़िया है ये नीति आयोग के पहले उपाध्यक्ष थे। कौन से दोस्तों? नीति आयोग के पहले उपाध्यक्ष। और अभी जो हाल ही में नए नीति आयोग के उपाध्यक्ष बने हैं ये बने हैं दोस्तों डॉक्टर सुमन बेरी। और नीति आयोग के जो अध्यक्ष होते हैं वो होते हैं प्रधानमंत्री। अभी हाल ही में सॉरी अभी जो वर्तमान में प्रधानमंत्री है वो है नरेंद्र मोदी जी। तो ऑप्शन अ इसका सही उत्तर होगा। अमिताभ कांत के बारे में ध्यान रखिएगा दोस्तों, जो नीति आयोग के मुख्य कार्यकारिणी अधिकारी है वो कौन है? अमिताभ कांत। और डॉक्टर राजीव कुमार, डॉक्टर जो राजीव कुमार है इनका स्थान लिया दोस्तों सुमन बेरी ने। और अरविंद पनगड़िया पहले नीति आयोग के उपाध्यक्ष हैं। अगला है तैंतालीस नंबर प्रश्न, अमेरिकी कोर्ट, अमेरिकी सुप्रीम कोर्ट में पहली अश्वेत महिला न्यायाधीश बनी है। तो यह भी अच्छा प्रश्न है दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य की दृष्टि से। तो जो केतनजी ब्राउन जैक्सन है यह दोस्तों अमेरिकी सुप्रीम कोर्ट की पहली अश्वेत महिला न्यायाधीश बनी है। ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। अगला है चौवालीस नंबर प्रश्न, स्पेस एक्स कंपनी के संस्थापक एलन मस्क ने किस सोशल मीडिया कंपनी का अधिग्रहण किया? तो ये चर्चा का विषय बेहद ही शानदार है दोस्तों, क्योंकि पिछले कुछ समय से ज़्यादा ही चर्चा में है। और एलन मस्क ने पहले तो दोस्तों इसके खरीदने की घोषणा की थी, अधिग्रहण की घोषणा की थी, और अभी कुछ दिन पहले ही इन्होंने ये भी घोषणा की कि ये डील कैंसिल भी कर सकते हैं। तो ये जो सोशल मीडिया की कंपनी है ये है दोस्तों ट्विटर। कौन सी? ट्विटर। तो ऑप्शन अ इसका सही उत्तर है। तो बेहद चर्चा का विषय ज़्यादा ये कुछ ही तो पर्सन बन सकता है आपके एग्जाम में। तो स्पेस एक्स के जो संस्थापक है एलन मस्क, इन्होंने सोशल मीडिया कंपनी है जो ट्विटर, उस पर अधिग्रहण किया हुआ है। तो ऑप्शन अ इसका राइट आंसर है। अगला है पैंतालीस नंबर प्रश्न दोस्तों, इंडियन प्रीमियर लीग 2022 यानी आईपीएल का खिताब किस टीम ने जीता? तो दोस्तों आईपीएल 2022 का जो खिताब है वो जीता गुजरात टाइटंस ने। किसने जीता दोस्तों? गुजरात टाइटंस ने। ऑप्शन अ इसका सही उत्तर है। और जो इसके कप्तान थे वो कौन थे? हार्दिक पांड्या। कौन थे दोस्तों? हार्दिक पांड्या। और जो उप विजेता टीम रही वो रही राजस्थान रॉयल्स। और इसके कप्तान आप जानते हैं संजू सैमसन इसके कप्तान थे। तो ये भी चर्चा का विषय था, अच्छा पर्सन बन सकता है दोस्तों आपके एग्जाम की दृष्टि से।
तो ध्यान रखिएगा, जो आईपीएल 2022 का जो खिताब है, और आईपीएल दोस्तों 2022 का ये पंद्रहवां सीजन था। 2022 में दोस्तों कौन सा सीजन था? पंद्रहवां आईपीएल था ये, और गुजरात टाइटंस ने जीता है ये खिताब। और जो उप विजेता टीम रही वो रही राजस्थान रॉयल्स। अब अगला प्रश्न है छियालीस नंबर प्रश्न, आईसीसी महिला वनडे क्रिकेट सॉरी क्रिकेट जो विश्व कप है 2022 खिताब की विजेता टीम है। तो जो विजेता टीम बनी है आईसीसी महिला वनडे विश्व कप की 2022 की, वो बनी है दोस्तों कौन सी? ऑस्ट्रेलिया की टीम। ऑस्ट्रेलिया की टीम बनी है। और जो उप विजेता बनी है वो बनी है दोस्तों इंग्लैंड। उप विजेता कौन सी बनी है? इंग्लैंड। और ये जो संस्करण हुआ था ये था बारहवां संस्करण, आईसीसी महिला वनडे का बारहवां संस्करण। और ये आयोजन हुआ था दोस्तों न्यूजीलैंड में। कहाँ पर? न्यूजीलैंड में। तो इन चीज़ों के बारे में भी ध्यान रखिएगा। तो ऑप्शन ब आपके इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है अब सैंतालीस नंबर प्रश्न कि किस भारतीय लेखिका को उपन्यास टॉम ऑफ सैंड ने अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार 2022 प्रदान किया गया? तो टॉम ऑफ सैंड के लिए यहाँ पर के लिए होगा अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार बुकर पुरस्कार जो है 2022 प्रदान किया गया। ये है दोस्तों भारतीय जो लेखिका है गीतांजलि मिश्रा। किसको दोस्तों? गीतांजलि मिश्रा को अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2022 प्रदान किया गया। किस उपन्यास के लिए? टॉम ऑफ सैंड के लिए। तो ऑप्शन अ इसका सही उत्तर है। एक चीज और ध्यान रखिएगा, प्रश्न पूछ सकते हैं ये भी कि टॉम ऑफ सैंड की लेखिका कौन है? तो ये है दोस्तों गीतांजलि मिश्रा, और इनको ही अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2022 प्रदान किया गया। अ ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। अब अगला प्रश्न है दोस्तों 48 नंबर प्रश्न कि वर्ष 2022 का थॉमस कप का खिताब किस देश ने जीता? तो ये दोस्तों किस देश ने जीता होगा यहाँ पर? तो ये जीता है दोस्तों किस देश ने? थॉमस कप का खिताब जीता है भारत ने। कौन से देश ने दोस्तों? भारत ने। ऑप्शन ब इसका राइट आंसर होगा। अगला है उन पचास नंबर प्रश्न, भारत के पहले अमृत सरोवर का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो भारत के पहले अमृत सरोवर का उद्घाटन दोस्तों उत्तर प्रदेश में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा किया गया था हाल ही में। तो ऑप्शन अ इसका राइट आंसर होगा। अगला और अंतिम प्रश्न दोस्तों, देश का पहला ग्रीनफील्ड अनाज आधारित इथेनॉल संयंत्र कहाँ स्थापित किया गया? तो देश का पहला ग्रीनफील्ड अनाज आधारित इथेनॉल संयंत्र स्थापित किया गया बिहार में। कहाँ पर स्थापित किया गया दोस्तों? बिहार में। ऑप्शन द इस प्रश्न का सही उत्तर होगा।
तो धन्यवाद दोस्तों, ये थे सामान्य ज्ञान के महत्वपूर्ण प्रश्न जो थे करंट अफेयर और दोस्तों rajasthan GK और थोड़े से कुछ प्रश्न थे राजस्थान के भूगोल के। और ऐसे ही वीडियो आपके इस चैनल पर आते रहेंगे। उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। इस वीडियो में हमने पूरी चर्चा की, पूरी व्याख्या के साथ, और एग्जाम तक आपके दोस्तों इसी प्रकार के वीडियो आते रहेंगे। और जल्दी ही हमारे टॉपिक पूरे होने पर इसके पश्चात हम मॉडल पेपरों को भी पढ़ने वाले हैं। तो धन्यवाद वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए। और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को, तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि इसी प्रकार के वीडियो इस चैनल पर आते रहते हैं। तो मिलते हैं जल्दी कुछ ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।